गुरु गोविंद दो खणे काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आप के जो गोविंद दियो बताए। जिसे जीवन में गोविंद मिल जाते हैं, श्री कृष्ण मिल जाते हैं, जीवन की सभी समस्याओं का अंत हो जाता है। दोस्तों, श्री कृष्ण के बताए हुए मार्ग पर यदि हम चलते हैं तो हमें हमारी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मिलने लगता है। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर आपको हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चार महा उपाय जिन्हें स्वतः श्री कृष्ण ने सिद्धांतिक रूप से बताया है हम सबके उद्धार के लिए। यहाँ पर दोस्तों पद, पैसा, प्रतिष्ठा, पति पत्नी के झगड़े, आपकी जन्म कुंडली में शनि शनि का बुरे भाव में होना, ये सभी तरह की जो दिक्कतें हैं इन उपायों को करने से स्वतः ही कम होती जाएंगी और आपको इनके पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों, जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर आपके लिए बहुत सारे महा उपाय लेके आज मैं आई हूँ। नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल Neeta Vikram में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों? हमेशा की तरह माता रानी का जयकारा सदैव लगाइए। आप सभी के ईष्ट गुरुदेव भगवान माता पिता को कोटि कोटि प्रणाम है। दोस्तों, आज जन्माष्टमी है तो हम सभी ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जप ज़रूर करेंगे। साथ ही साथ अगर दोस्तों आज आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू बनी घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा मिलेंगे। यहाँ मैं आपको देती हूँ ज्योतिषीय सलाह, पूजा पाठ से जुड़ी हुई जानकारियाँ और दैनिक दिनचर्या से जुड़ी हुई जानकारियाँ एकदम निःशुल्क। वीडियो अगर आपको दोस्तों पसंद लगता है, ज्ञानवर्धक लगता है तो इसे लाइक करिएगा और अपने प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर करिए, जिससे मुझे पता पड़ता है कि आप मुझे बहुत सारा प्यार करते हैं, क्योंकि मैं भी आप सबसे बहुत प्यार करती हूँ और बढ़ के बहुत खुशी होती है, पॉजिटिविटी आती है कि और अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाए जाएँ। चलिए दोस्तों, हम वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं जैसा कि आपके लिए उपाय लेके आई हूँ तो जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर सबसे पहले बोलेंगे श्री कृष्ण लला की जय। और अब हम उपायों की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, श्री कृष्ण का ज्ञान बहुत ही ज़्यादा है। उनके बचपन में उन्होंने लीलाएं करी, जब वो बड़े हुए तो योगेश्वर के रूप में उन्होंने कई साधनाएं करी। उन्हें हर तरह का ज्ञान है, वेद वेदांत का ज्ञान है, सूर्य सिद्धांत का ज्ञान है। वो एक तरह से योगेश्वर हैं, यानी योगी हैं। तो दोस्तों, वो जब साधना करते हैं तो उन्होंने ऐसे बहुत सारे सिद्धांत हमें बताए हैं जिनका अगर हम उपयोग अपने दैनिक दिनचर्या में करते हैं तो हमारे जीवन के सही कई सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। सबसे पहला उपाय मैं उन लोगों के लिए बता रही हूँ जो हमेशा बोलते हैं पैसा नहीं है, मनी प्रॉब्लम से संबंधित उपाय है, बिजनेस नहीं चल रहा है, जॉब नहीं मिल रही है, पद, पैसा, प्रतिष्ठा, प्रमोशन नहीं हो रहा है। अगर ऐसी कोई भी दिक्कत है, आंखों की तकलीफ़ है, हड्डियों में दर्द रहता है, सूर्य से संबंधित सारी दिक्कतें होती हैं दोस्तों। ये आपके जीवन में यदि पैसे की स्टेबिलिटी नहीं है, पैसा नहीं मिल रहा है आपको डे टू डे का, तो ये सूर्य से संबंधित परेशानियां हैं। और श्री कृष्ण ने इसके लिए जो मंत्र खोज के निकाला है वो मंत्र मैं आपको बता रही हूँ। आपको उपाय कैसे करना है ये भी बता देती हूँ। आपको रोज़ सुबह के समय जब सूर्य उदय हो रहा है तब आपको सूर्य के सामने बैठ के इस मंत्र को 108 बार बोलना है। ओम खगोल का ए स्वः, ओम खगोल का ए स्वः। इस मंत्र को आपको रोज़ सुबह 108 बार बोलना है। बहुत सारे लोग सोचेंगे नहीं नहाना है, ये सब करना है। अगर इतना सब पॉसिबल ना हो, सुबह के समय उठें, एक साफ़ कोरा कपड़ा अपने घर में रख लें जो कि धुला हुआ ना हो, उसको पहने, अच्छे से नहा धो के फ्रेश हो जाएं। यानी जब भी हम भगवान के समीप जाते हैं तो हमें खुद भी शुद्ध होना चाहिए। फ्रेश हो जाएं, नहाना नहीं भी हो रहा है तो मुंह हाथ धो के फ्रेश हो जाएं और साफ़ कपड़े पहन लें और सूर्य के सामने जाके बैठ के ओम खगोल काय स्वः इस मंत्र को 108 बार बोलिए। ज़रूर आपके जीवन में जो भी तकलीफ़ें आ रही हैं विद इन सिक्स मंथ वो सारी तकलीफ़ें दूर होंगी। अब हम उपाय नंबर टू पे जाते हैं। जिस घर में पति पत्नी के झगड़े होते हैं, किसी के भी झगड़े होते हैं, उस घर में एक अजीब सी नेगेटिविटी आ जाती है, लोगों की प्रोग्रेस नहीं हो सकती और कोई भी इंसान नहीं चाहता घर में नेगेटिविटी हो ना। आज हर दूसरे घर में इसी तरह के झगड़े हैं, लोगों का ईगो प्रॉब्लम है, क्लेश है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती हैं। इन दिक्कतों को दूर करने के लिए यह है उपाय नंबर टू, जहाँ पे आपके घर में कैसे भी झगड़े हों, सास बहू के झगड़े हों, भाई भाई का झगड़ा हो, हर झगड़े को दूर करने के लिए है ये उपाय। आपको करना है कार्तिक मास की पंचमी से। कार्तिक मास दोस्तों आने वाला है जब दिवाली का त्यौहार आएगा। कार्तिक मास की पंचमी से घर में जो भी पति पत्नी हैं जिन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें अपने घर में पॉजिटिविटी लानी है, एक साल तक के लिए आप दोनों को कोई भी खट्टी चीज़ नहीं खाना है। दोस्तों ये कोई उपवास नहीं है, ये व्रत है साल भर का। आप उस दिन संकल्प लीजिए कार्तिक मास की पंचमी से लेके कि आप लोग कोई भी खट्टी चीज़ एक साल तक नहीं खाएंगे। ऐसा करने से आपके घर में जो झगड़े हो रहे हैं वो बंद हो जाएंगे और साथ ही साथ आपको अपने घर में श्री हरि विष्णु का पूजन नित्य करना है। विष्णु जी का पूजन करने के लिए आपको उनको दूध से स्नान कराना है। दो बूंद दूध लेके उसे पानी में मिलाइए और रोज़ जो बाल गोपाल की आपके घर में वो हो प्रतिमा, आप उसको रोज़ स्नान कराइए। और साथ ही साथ अपने घर में आप हवन करिए। आप चाहें तो हफ्ते में एक बार कर सकते हैं, महीने में एक बार कर सकते हैं। हवन के लिए जो समिधा होगी उसमें आपको ढेर सारे काले तिल लाके मिलाने हैं। काले तिल वाली हवन सामग्री से हवन करना है। इससे आपके घर की जो नेगेटिविटी है वो दूर हो जाएगी। घर में जो झगड़े होते हैं, जो झंझट होते हैं, जो मानसिक क्लेश या कष्ट होते हैं वो दूर होंगे। आप सबको पॉजिटिव एनर्जीज मिलेंगी और घर में तरक्की स्वतः ही आएगी। अब दोस्तों हम तीसरे उपाय की तरफ चलते हैं। जिन लोगों की जन्म कुंडली में शनि का दोष है या शनि के कारण वो परेशान हो रहे हैं, उन्हें ये उपाय करना है। शनि के प्रकोप को दूर करने के लिए आपको रोज़ सुबह नहा धो के अच्छे से भगवान श्री कृष्ण को भोग लगाना है। भोग में तुलसी, मक्खन, मिश्री, रोज़ आपको तुलसी, मक्खन, मिश्री का भोग श्री कृष्ण को लगाना है, बिना कुछ खाए पिए रोज़ नहा के। और ये उपाय आपको कंटिन्यूटी में करना है। इसको करते रहने से आपको स्वयं ही साल छः महीने, छः महीने यानी मैं मैक्सिमम टाइम ले रही हूँ, आपको जो शनि के कारण दिक्कतें हो रही थी, जॉब में दिक्कत आ रही थी, हस्बैंड घर में पैसे रुपए से संबंधित शादी नहीं हो रही है, कई सारी दिक्कतें जो भी आ रही थी, आपको उनके सॉल्यूशन मिलेंगे। आपको क्या करना है, सिर्फ नहा के भगवान श्री कृष्ण को भोग लगाना है। बहुत लंबी पूजा नहीं होती है, सिर्फ छोटी सी पूजा करिए, भगवान श्री कृष्ण को भोग लगाइए और उसी के बाद आप कुछ खाइए। मन के भाव जितने आपके होंगे ना कि हाँ भगवान के लिए मुझे ये करना है, उतना ही ज़्यादा आपको हर चीज़ का रिजल्ट मिलेगा। आपकी सबसे ज़्यादा इनर एनर्जी इफ़ेक्ट करती है आपको भगवान के साथ जितना आपका कनेक्शन अच्छा है उतनी ज़्यादा आपके उपाय इफ़ेक्टिव होंगे। तो दोस्तों, शनि का यदि आपके लाइफ में प्रकोप चल रहा है या शनि के कारण नेगेटिविटी आ गई है तो उसको दूर ज़रूर करिए। श्री कृष्ण को रोज़ भोग लगाइए। अब हम उपाय नंबर चार पे आ जाते हैं। जो स्टूडेंट हैं जिनको पढ़ाई समझ में नहीं आती है, जिनके साथ बहुत सारी तरह की दिक्कतें चल रही हैं, वो बहुत जल्दी एनालाइज नहीं कर पाते हैं, जल्दी सीख नहीं पाते हैं, इंटरप्रेट नहीं कर पाते हैं, उन्हें रोज़ सरस्वती माँ के सामने 108 बार बैठ के गायत्री मंत्र बोलना है। गायत्री मंत्र आप सभी को पता है, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। रोज़ आपको नियमित गायत्री मंत्र सरस्वती माता के सामने बैठ के बोलना है। चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को सरस्वती जी के लिए व्रत रखा जाता है। उस दिन पे आपको व्रत रखना है। इसे सारस्वत व्रत कहते हैं। इस व्रत को रखने से आपके जीवन में पढ़ाई लिखाई से संबंधित जो भी तकलीफ़ें आ रही थी वो दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए ये बहुत ही स्पेशल उपाय लेके आई थी। इन सबको करने से आपकी हर तरह की दिक्कतें, बिजनेस, व्यापार, पैसा, रुपया, पति-पत्नी के झगड़े, हर तरह की दिक्कतों का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो अब हम सब मिलके बोलते हैं श्री कृष्ण भगवान की जय, नंद में आनंद भयो जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की। श्री कृष्ण के लिए जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर आप सभी से एक ही बस मेरा अनुरोध है, अपने घर में हंसते मुस्कुराते हुए श्री कृष्ण भगवान का जन्मोत्सव ज़रूर मनाइए। आप सब अपने घर में बहुत खुशियों के साथ रहें। इन उपायों को करके अगर आपके लाइफ में कोई नेगेटिविटी है या प्रॉब्लम चल रही है उनको दूर करिए। बहुत सारे लोग मुझे अक्सर कमेंट करके पूछते हैं, मैडम पैसे की प्रॉब्लम है, मैडम व्यापार नहीं चल रहा, मैम दुकान नहीं चल रही, प्लीज़ उपाय करिए। सुबह के समय उठ के सूर्य के सामने बैठ के ओम खगोलकाय स्वः इस मंत्र का जाप करिए। आप जितना ज़्यादा उपाय करेंगे नेगेटिविटी उतनी जल्दी हटेगी, आपको सॉल्यूशन उतनी जल्दी मिलेगा। आप लोग मुझसे पूछते रहते हैं और उपाय नहीं करते हैं तो अब आपको सॉल्यूशन नहीं मिलता है, इसलिए मैं यहाँ हूँ आपकी हेल्प करने के लिए, आपको उपाय बताने के लिए। तो दोस्तों अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। जन्माष्टमी कब मनानी है, कैसे मनानी है, बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पे हैं, सब देखिए। इसके बाद आ रही है गणेश पूजा, वो कब करनी है, हरतालिका तीज का व्रत कब करना है, सारे वीडियोस दोस्तों कंटिन्यूशन में आते रहते हैं, तो प्लीज़ आप कन-, अ, हमेशा हर वीडियोस चेक करते रहा करिए, चैनल पे जुड़े रहिए, जिससे कि आपको लाइफ संबंधित इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी, अच्छे आसान उपाय मिलेंगे जिन्हें करने से हम सभी की लाइफ में एकदम अच्छी अच्छी चीज़ें होने लगेंगी। तो दो, दोस्तों आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो हमेशा की तरह लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और मेरे साथ जुड़े रहना। नमस्ते।